ब्रेके बाद आपका स्वागत है भिलाई को छतिसगर का एजूकेशन अब कहा जाता है साथी इसे इस पातनगरी के रूप में भी जाना जाता है यहां के युवा अपने टैलेंट का लोहा पूरी दुनिया में मनवा रहे हैं बिलाई के रूंटा इंचिरनिंग कॉलेट के चातर सयद अपदाल ने भी कुछ इसी तरह की उपलब्धी इतनी कम उमर में हासिल की है जिसे हासिल करने में पूरी जिंदगी गुजर जाती है बिलाई के सयद अपदाल का चयन लंदन में होने वाले इंटरनेशनल पब्लिक स्पीकिंग चैंपियंशिप के लिए हुआ है जहां वे भारत को रिप्रेजेंट करेंगे इस पातनगरी भिलाई के रामनगर में रहने वाले सयद अपदाल बच्पन से ही टेलेंटेड रहे हैं पढ़ाई लिखाई के साथ उन्हें डिबेट पब्लिक स्पीकिंग में भी इंटरेस्ट था घर में माता पिता का पूरा सहयुग मिला और सयद अपदाल आगे बढ़ते गए सयद अपदाल की माता भिलाई के कल्यान कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफिसर है वहीं पिता बिजनसमेन है नीचे सर से उठकर माता पिता ने सयद अपदाल की परवर इश्की है अपदाल की माता कहती है कि अपदाल में बच्पन से अध्यान शमता है एक आगरता और किसी भी विशे की रेगुलरिटी है अपदाल को हिंदी, इंगलिश, छतिसगड़ी, उर्दू और अर्बी भाशा की जानकारी है साथी धार्मिक विशो पर भी वो रूची रखता है मा फिरोजा और अपिता मौलाना जाफर अली का कहना है कि बच्पन से ही इसमें देश की सेवा का जजबा है सयद अबदाल यूपी असी की तैयारी भी कर रहे है ये भाव मैं आज तक देख रहे हैं जो देश भक्ती कूट-कूट के इन तर भरी हुई है और ये हमेशा इस बात को बोलते हैं कि मैं कितना खुशनसीब हूँ कि मैं अपने मुल्क को प्रिजेंट कर रहा हूँ बाहर जाके इनके जो बड़ी खासियत मैंने देखी वो ये रही कि ये बच्चपन से मैंने एक बात देखा है कि अगर मैं कोई बात इनको बोल ला हूँ आप लगातार एक घंटे तक कोई बात बोल ला हैं परिवार का सपोर्ट है लेकिन इसकी खुद की जो छमता है वो मुख्य रूप से मायने रखती है माबाब चाहते हैं कि उसका बच्चे जो आगे बढ़े देश का नाम रोसन करें अब दाल मानते हैं कि बच्चपन से स्कूल में कहा जाता था कि सिर्फ पढ़ाई से सब कुछ नहीं होता और दुनिया में आपके सामने जो भी समस्या है उसका समाधान किया जाए जिसे लेकर जब फस्ट एर में कंप्यूटर साइंस के पढ़ाई के लिए नोट्स की प्रॉब्लम आई तो उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर csv2uadda.com नाम की वेबसाइट सभी प्रकार के नोट्स के लिए बनाई युनाइटेड नेशन के प्रोग्राम एशिया पैसिफिक यूथ एक्षेंज प्रोग्राम में सेलेक्ट हुए वहीं भारत में Ministry of Housing and Urban Affairs में स्मार्ट इंडिया हैकाथान में सेकेंड रनर अब भी वे रहे हैं सेयद अबदाल को कॉलेश का भी सहयोग और टीचर का भी सहयोग मिला Office of Voice President Philippines Lenny Rebrado के साथ भी उन्होंने काम किया सेयद अबदाल ने अपनी खोशी जाहिर करते हुए कुछ इस तरह से बताए जो इंग्लिश-speaking union के तत्वधान में होता है और इस competition में 50 से जाधा देश पाटिस्पेट करेंगे और हर देश से एक बच्चा चुना गया है अपने देश का पत्यनित्त करने के लिए इस बार मेरे लिए गौरफ की बात है कि भारत का पत्यनित्त तो मैं कर रहा हूँ अच्छ सेद अबड़ किस तरह से बच्चमत से ये शौफाड डिबेट में शामिल होने किस तरह से अपने तयार या किया और आज से इस तरह से आधा है जी मैंने स्कूल लेवल में हमेशा से इंटर स्कूल डिबेट में पाटिस्पेट करते वाया हूँ अब सेद अबड़ाल लंदन में होने वाले इंटरनेशनल पब्लिक स्पीकिंग चेंपियनशिप में भाग लेने लंदन जाएंगे जहां वे भारत को रिप्रेजेंट करेंगे लगभग 40 साल से इंगलिश स्पीकिंग यूनियन IPSC ये एजन करती आ रही है इस कॉंपिटिशन में 50 देश के स्टुडेंट हिस्सा लेते हैं इसमें पूने में North South East West कलब के मेंबर के साथ विवाद विवाद और Extemporary कॉंपिटिशन के बाद अबड़ाल का चैन हुआ है हर देश से एक स्टुडेंट चुना जाता है वह इस बार सेद अबड़ाल को देश को रिप्रेजेंट करने का मौका मिला है सेद अबड़ाल में गाने का भी हुनर है उन्हें मशूर सिंगर अनुमलिक ने समानित भी किया है बिलाई से अभी तक के लिए सुनील चाहान की रिपोर्ट